देखे आज आम आदमी पार्टी का एक डेलिगेशन इलेक्शन कमिशनर्स थे रूबरो हुआ हमने उनसे मिलने का समय मांगा था और समय इसलिए मांगा था क्यूंकि हम भारतिये जनता पार्टी अपने सोशल मीडिया हैंडल्स के जरिए जिस प्रकार का घटिया और बेहूद का इसका कंटेंट डालकर हमारी पार्टी और खास तौर पर हमारे नेता अर्विंद के जरिवाल जी की छवी खराब करने की कोशिश कर रही है उसके खिलाफ शिकायत दर्च कराई जाए और इलेक्शन कमिशन से गोहार लगाई है कि आप इसका संग्यान लेकर भाजपा के खिलाफ उचित कारवाई कीजिए राजनीती के अंदर सार्वेजनीक जीवन मर्यादा जरूर रहनी चाहिए अगर वो मर्यादा कोई भी शक्स या कोई भी पाटी उसे वाइलेट करती है तो वो एक प्रकार से हमारी पुलिटिकल पाटी पे हमारी संसकारों पे reflect करता है मेरी भारती जंता पार्टी को यही एडवाइज रहेगी कि लोगों का character assassination करना बंद करें अर्विन केजरिवाल जी से लड़ना है तो चुनावी मैदान में लड़ें आप भी जंता के बीच जाओ आमापनी पार्टी जंता की बीच जाएगी देखते हैं जंता किसको वोट देती है लेकिन अपने प्रचार तंतर और अपने सिस्टम का इस्तमाल करकर अर्विन केजरिवाल जी पर हमले करवाना उनके परिवार को गालियां देना उनकी छवी खराब करना उनका character assassinate करना यह एक इतनी बड़ी राष्टिये पार्टी जिसकी केंदर में सरकारों से शोभा नहीं देता हमने इसी के खिलाफ आज एक शिकायत दर्च कराई है एलेक्शन कमिशन में शिकायत में बड़ी ही डीटेल में कौन से कानून की कौन सी धारा भाजपा के सोशल मीडिया कंटेंट द्वारा वाइलेट की गई है उसका भी डीटेल में वर्णन किया गया है पांच नवंबर इसी महीने के पांच तारीक को भाजपा ने अपने सोशल मीडिया अंडल्स पर अर्विंद केजरिवाल जी की खिलाफ एक बहुत ही बेहुदा अपमान जनक कंटेंट डाला था जिसकी खिलाफ आज ये शिकायत दर्ज होई हमें पूरा विश्वास है कि इलेक्शन कमिशन इसका संग्यान लेते होए उचित कारवाई करेंगे देखिए पहला दर्वाजा इलेक्शन कमिशन का होता है हमें पूरा विश्वास है कि इलेक्शन कमिशन हमारी शिकायत का संग्यान लेते होए उचित से उचित कारवाई करेंगे वाइलेशन रेप्रेसेंटेशन और पीपल आट का हुआ है वाइलेशन आईपीसी की धाराओं का हुआ है वाइलेशन इन्फोरमेशन आईटी आट का हुआ है इन तीनों आट्स का जो वाइलेशन हुआ है उसके संदर्ब में भाजपा के खिलाफ सक सक कारवाई की मांगा जाम आदनी पार्टी ने करी